हलो फ्रेंस आपका स्वागत है एक ने वीडियो में आज मैं बताने वाला हूं कि अगर आपका रॉंग नंबर पे रिचार्ज हो गया है तो उस प्रॉब्लम का सेलूशन क्या है और आप लोग का बहुत ही जादा कमेंट आ रहा था कि सर ये बताई हमने गलती से किसी और के न नंबर पे रिचार्ज हो चुका है तो इस प्रॉब्लम का कोई सलूशन है या नहीं है तो इस वीडियो के अंदर यही सब बात करने वाला हूं इस चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा और घंटी का उप्सन आए तो उसे भी दवा दिजेगा ता नहीं दे पारा तो मैंने सोचा आप लोग को यह वीडियो के माधम से बता देता हूं और उस वीडियो के कमेंट में ही मैं यह वीडियो पिन कर दूँगा ताकि उन लोग को भी पता चल जाए कि इसका सलूशन क्या है है भी या नहीं तो फ्रेंस इसका सलूशन आपको नही मिलता है बेसिकली लेकिन हाँ एक चीज और जैसे कि आप फोन पे या फिर कोई भी चीज गलत जगा रिचार्ज कर देते हैं तो आपको उसमें एक ओप्सन मिल जाता है रोंग रिचार्ज का मैं आपको दिखा देता हूं आप खुद भी देख सकते हैं फोन पे ओपन किजिए देगा मैं दिखा देता आपको जिस फोन से मैं शूट कर रहा हूं उस फोन में पे है तो आप जैसे उसे करेंगे तो आ पिस आपको डिचार espaço करेंगति वह पे रिशर करने के उपसन आता है उसी के नीचे आपको आपके आइडि दिखाता है जिसे आपको रिचार्ज हुआ है उसी के नीचे आपको सेटिंग का उपसन दिखता हूं पर रोंग रिचार्ज का उपसन आता है तो आप चाहे तो उनको रिपोर्ट कर सकते हैं कि हमने गलती से इस नंबर पर रिचार्ज कर दिया था लेकिन आपका जो पैसे हैं वो वापस तो नहीं मिलेगा लेकिन हो सकता है आपको मिल भी जाया लेकिन अभी तक ऐसा कोई कीश नहीं आया है जिसको रिचार्ज होने के बाद आपको पैसा मिला हो तो friends एक यह होता है कि अगर उस बंदे को आप कॉल करके बोल सकते हैं कि friends मैंने आपके नंबर पर गलती से रिचार्ज कर दिया है आपको अच्छा लगता है तो आप अगे आप भी रिचार्ज करवाते ही आप मुझे पेमिंट करना चाहते तो कर सकते हैं तो आप उनसे आप इसके अलावा आप कुछ नहीं कर सकते कई लोग कहते हैं कि भाई वापस आ जाता है रिचार्ज किया हुआ तो आपको पैसे मिल जाता है लेकिन वो वीडियो अगर देखे होंगे तो वो फेक है ऐसा कुछ नहीं है कि आपको डवल रिचार्ज हो गया है मतलब किसी और की नंबर पे रिचार्ज हो गया है तो आपको बेनिफिट मिलेगा मतलब आपको कंप्लेंट करेंगे तो आपको वापस मिल जाएगा हाँ अगर आपने डवल रिचार्ज अपने ही नंबर पे कर दिये तो इसका बेनिफिट है और इसका benefit यह है कि आपको एक plan खतम होता ही दूसरा plan एक्टिवेट हो जाता है उस case में आपका पैसे खराब नहीं होता है तो friends I hope कि वीडियो पसंद आया पसंद आया तो like, share and subscribe का नम अब पुलिएगा सारे doubt I hope कि मैं clear कर दिया होगा मिलता है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार